आसलाम नेकम, so today our topic is TCA cycle, TCA cycle के कोई फर्दर नाम कुछ है, that will be a craft cycle or oxaloacetate cycle, TCA stand for the tri citric acid cycle, आसलाम के सकते हैं असको इसे डिवेड़ा में जोगी तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि यह से डिवारी के जगहां हो रही होगी तो सबसे पहले बात करते हैं, कि तो यहां पर हो रही होगी डेट विल या माय। सबसे हमारे सबसे सथा ci Р PRI मेट्रिस में तो होघी है लेकिन कौन से टिशू या कौन से टाइब करें किस टिशू के निदर के एंदर बात करें तो निदे do tissue जवनें यह Tasाइड हो रही ए तो ढेंद इस लिवर ऻाल लिवर टिशू मस्कुलर टिशू और एंदर इस के रहे होती है उसके वाद हम बात कहत है इसका क्या है नि कि इसके वी कामन किसी वी कामन किसी भी कामन कि से कॉमने क्वाइनल कोर्पे होता है तो श tenía Yeko levon यह final pathway पर फाइनल common pathway पर फे जो होगा that is a that is a Kelvin cycle ठीके एंदेन क्या केते हैं हम बात करते हैं कि जो इसका फूर्ट सब फीटिंग फॉर्म है वो क्या है फूर्ट सब फीटिंग फॉर्म जो है तो एसे टाइल को एस गनवर्ट इंटू आथी सीय साइकल इसके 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 थीज़ इसके तर्ड सिगनिफिकेंस क्या है इसका थर्ड सिगनिफिकेंस जो है इसके निफ्टेज साइकल और करते हैं यह एक आसा ऐसी साइकल है जो इंटरिंग है किसके अंदर सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें एंड्राइब गार्थ इस वजय को सब्सक्राइब सबस्क्राइब बात करते हैं तो यहां पर बात करते हैं यहां पर इसमें जितने ग्लाइको-णियोजनैसिस ए लिपोसंदेश लाइकोणियोजनैसिस अगरन हम करते हैं इसका बहुत नियुकुल के मिन będzie अधुकुल प्रोटीन और प्रोटीन संथिसिस के अंदर इसके लावा यह प्ले करता है एनपलाइटिक रूल विदिना मेटाविजम प्ले कर रहा होता है अच्छा अब इस साइकल के अंदर यह टीशिये साइकल है यह क्रैप साइकल जो है इसमें इस साइकल के अंदर बहुत सारे जाइम यूज होते हैं अब विर देल्जाइम विल पी अकर यानि कहां पर वो इल्जाइम पाए जाएंगे तो हम बात करते हैं और टाइप ऑफ इल्जाइम विच इस यूज इन्टु अ क्रैप साइकल ओटीशिये साइकल यह प्रिज एलावा एक ऐसा एक मैसा है जो monitor मुटरे में might nutrition नहीं होगा वियर प्रेजन इंटू इंटु इंटु दी चाहिकल के अंदर कुछ स्टेप्स हैं या अगर हम बात करते हैं अब यहां पर हम बात करते हैं अच्छा अगर यहां पर बात करते हैं इसके कुछ सिविरल स्टेप्स होंगे अब उन सिविरल स्टेप्स में बेसिकली अगर आप एक स्टेमराइज मैंने एक स्टेमराइज कर दिया इंस टेप्स को कि सबसे पहले टीशी साइकल का जो फर्स स्टेप होगा डाइज आप संथेशी ऑफ सिट्रिक एसिट्रेट यानी सिट्रेट मॉलिक्यूल की क्या होगी फॉर्मेशन होगी फ्रीक है ति्दू कमेशन होगी है संस्सेट्रेट स्टेमेशन होगी किस की सेट्रीट किस्तेरेट क्सेड़कर होardक हुआ उसके बाद इसकोwl में हम आगे पढ़ेगे अब यहां पर अब बात करते हैं तो ascetyl coae they will be converted into citrate in the presence of citrate synthesis citrate synthesis enzyme है उसकी मुझूदगी में they will convert into a citrate अच्छा यह एक जो process है irreversible process या नि इस ट्रेट वाफपिस से convert होता है है एसी ठाइल सारी एफ़ाइब बात करते हैं यह यह रिवर्साबिल प्रासेज नहीं और आपस नहीं होसके किसके अंदर आक है किसके अंदर तो इसके बाद हमारे जो सेकंद स्टेप है यह सा नमबर टू अप इसमराइजेशन के आगर बात करते हैं तो सिट्रेट इस क्या करेगा सिट्रेट मॉलिक्यूल जो है यह अपने इस के अंदर क्या होगी आईसमराइजिव होगी ऐसमराइजिशं के बाद देविल कंवर्ड इंटो आई शुट्रेट और यहां पर जो जाइम जीज दोगा that will be a conitase that exam name will be a conitase in conitase exam convert isomerase isomerisome का process करेगा citrate के इंदर and then convert it into a isocitrate उसके पास हमारे पास third step है the third step will be a isocitrate third step will be a first oxidative decarboxylation यानि हमारे पास first carbon यहां पे इस step में oxidative carboxylation होगी oxidative carboxylation यानि carbon dioxide क्या होगी यानि कोई भी molecule break होगा और उसके बाद carbon dioxide क्या होगी remove होगी the first car is यहां इस cycle में first time क्या होगी carbon dioxide remove होगी क्योंकि आगे भी होगी यानि first मतलब यह हम सब बात पर पता चल रहा है कि आगे पी कहीं ना कहीं जाके इस देक्षिंट इस ही अधिज और का अप्रसेस एंधिक से वा सुशिवार तो फर फ़र्स और इंटो ऑन फाइलफा टीटो ग्लुकार एट तीग ए एलफा कीतो ग्लुकारेट में जौन ग्लुकारेट और इंजायम यहां पर चूर्क कर रहा है that will be a isocitrate dehydrogenase isocitrate dehydrogenase यहां पर मैं एक बात integrate करता जाओं जहां पर भी एक ऐसा एजाएम यूज हो जिसमें dehydrogenase यानि ऐसा एजाएम जो जो क्या हो dehydrogenase exam हो ऐसा reaction जिसमें भी dehydrogenase exam हो तो वहां पर क्या होता है basically वहां उस reaction के अंदर NADH convert NAD plus conversion All right, NADH के अंदर हो रहा होता है यह FAD convert हो रहा होता है FAD 2 के अंदर convert हो रहा होता है तो यह convert हो जाएगा किसके अंदर alpha ketoclucarate के अंदर in short alpha kg ठीके alpha kg इसको कहते हैं ठीक उसके बान मारे पास फूर्थ step is second oxidative लेकार्व ऑव जिलैशन यानि हमारे पास Second time,نół कार्वाउजलेशन हो रही है, अच्छा, अब यह दी कार्वाउजलेशन हो रही है, अच्छा, अब यह इस टेप में होगा क्या कि अलफा कीटो गलुकरेट कनवर्ड करेंग अपने, कनवर्ड होगा किसके अंदर they will convert into a succinyl-Co-A they will convert into a succinyl-Co-A अब succinyl-Co-A की अगर हम बात करते हैं तो succinyl-Co-A succinyl-Co-A जो है they convert यानि जब succinyl-Co-A बनेगा यह किस molecule यह किस enzyme की मुझूदगी में बनेगा that enzyme which are present in this step they are alpha keto dehydrogenase यानि यहाँ पर भी dehydrogenase enzyme है यहाँ पर भी क्या होगा NAD molecule they will convert into a NADP NAD molecule convert हो जाएगा NADH molecule के अंदर ठीक है हम आगे step जो इसको हम आगे further explanation की जब में जाएंगे तो इसकी discuss करेंगे कि आया किस तरीके से कोई एक component ने कम पाई एक एक रेक्टेंट कनवर्ट हो एक molecule convert हो रहा है दूसरे molecule में रही है एक रेक्टेंट कनवर्ट हो रहा है दूसरे product के अंदर अच्छा इसके बाद अगर हम बात करते हैं next step की तो हमारे पास क्या है that will be a step number five that step number five will be a formation of succinate यहाँ पर क्या हो रही है यहाँ पर हो क्या रहा है कि यहाँ पर यहाँ पर करने में क्या कर रहा है यानि convert करने में क्या कर रहा है help रहा है उच्छा जो उसके बाले जो बात करते हूं जो हमारा next step है that is step number 6 that is step number 6 oxidation of succinate यानि क्या होगा oxidation of succinate होगी oxidation होगी किसकी succinate molecule की यानि succinate molecule convert होगा किसी दूसरे molecule में या इसमें breakdown होगी अच्छा अब हम बात करते हैं succinate convert हो रहा है that will be a fumarate अब यह जो step number 6 they are a reversible reaction यह क्या है they are reversible reaction इससे पहले भी हमारे पास एक reversible reaction था and that reverse reaction will be step number 2 यानि step number 2 में citrate convert आइसो citrate के अगयन यह citrate again convert हो सकते हैं किसके अंदर citrate molecule के अंदर तो यह कब होगा इसकी भी हम आगी डिसकस करेंगे अच्छा उसके बाद यहां पर जो आपका succinate convert हो रहा है for fumarate में तो यहां पर जो enzyme use हो रहा है that will be a succinate dehydrogenase succinate dehydrogenase enzyme अच्छा अब यहां पर next step जो है step number 7 the step number 7 जो है that will be a dehydrogenase generation your step number 7 that is a dehydrogenation या इसमें होगा क्या fumarate convert होगा किसके अंदर मेलेट में ठीके dehydrogenation का process होगा तो हम आगे बात करेंगे dehydrogenation addition of water होगी और देन क्या होगा कि fumarate convert हो जाएगा into a maleate in the presence of enzyme यहां पर यहां पर भी enzyme present है and that exam name will be a that exam name will be a fumarase fumarase design ठीक है fumarase enzyme मुझूद होगा यहां पर जो क्या करेगा fumarate को convert करेगा into a maleate अब last step जो हमारे इस scrap cycle का है that is step is step number 8 dehydrogenation यानि यहां पहले क्या होगी है hydrogenation होगी यानि water molecule add किया गया है लेकिन जो last step होगा उसमें वापिस से hydrogen ion को maleate में से क्या कर दिया जाएगा remove कर दिया जाएगा that's why they will be step will be known as a dehydrogenation dehydrogenation अच्छा अच्छा अब होगा क्या जब dehydrogenation होगी maleate की तो they will be convert into a oxaloacetate ठीके वो convert होजाएगा अब milate convert होजाएगा किसके अंदर oxaloacetate के अंदर यहां पर जो islam use होगा that is a maleate dehydrogenase that is my name will be a maleate dehydrogenase होगा तो यहां पर भी क्या होगी conversion of NAD किसमे NADH के अंदर conversion होगी ठीके अब आगे इससे आगे हम इसको इनको इन steps को furtherly briefly way में explain करते हैं लेकिन इससे पहले में इन steps को याद करने के लिए एक mnemonic या एक sentence हैसा बताता हूँ तो जिससे आप easily way में इस सब को याद कर सकते हैं कि पहले कौन सा molecule बनेगा then उसके बाद कौन सा molecule बनेगा और उसके बाद कौन सा बनेगा तो सबसे पहले बात करते हैं तो हम बात करते हैं तो यहां पर सबसे पहले जो molecule है हम example लेते हैं citrate citrate बात करें इस तरीट इस तरीट इस तरीट इस क्राइब तरेट इस क्राइब starting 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 substance subscribe starting subscribe and he is a trade is scrap starting citrate for making making millate for making oxalate oxaloacetate oxaloacetate क्या होगा यह स्टेप इसका मतलब क्या हुआ सिट्रेट इस क्रैप स्टार्टिंग subscribe for making mill oxaloacetate यानि इस स्टेप होगा यानि फर्स्ट आपको जो स्ट्रेट है the convert into a isomerase is stand for isomerase crap stand for ketoglycolate alpha keto glycolate starting stand for a succinyl for a succinyl for a succinyl for a and then substrate is awesome is succeed use for a succinct use for a succinate and then succinate convert into a food for a stand for a fumarate and then mill it for a few minute converted into a millet and for making for any for stand for a fumarate and that making will be known as millate and millate converted into a oxaloacetate and oxaloacetate again converted into a again into converted into a acetate ठीके तो यह का इन्रमानिक साही एक सेंटेंस था जिसमें आप easy way to cycle को बाखूबी से याद रख सकते हैं ठीके अब चलते हैं इसके explanation की दरफ कि कब पहले क्या होगा फिर क्या होगा और दिन इस यह reaction किस तरीके से होगा ठीके सो यह हम अगर बात करते हैं यह एक सेल है सो यह एक सेल बना रहा है और यहाँ पर क्या हो रहा है सबसे पहले सबसे पहले तो क्या हो रहा है कि यहाँ पर glucose मौलेक्यूल इंटर कर रहा है किस इंदर करते हैं तो सबसे पहला ज होता है या ग्लाइकुलिस ज़र ग्लाइकुलिस और फॉर्मिशन ऑफ पायरवेट फॉर्मिशन ऑफ पायरवेट के बात और ऑख सिडेटिव अगर ऑफ सिचियन मुजूद है और तो अपना एरोबिक ऑक्सिदेटिफ औक्सिदेशन हो रही है पौप बाइर वेट की पार्वेट की फॉर्मेशन के बाद पारवेट की वाद पारवेट इंटर करता है पारवेट पारवेट के लिए इन्टर मॉलिक्यूल के Molecule फॉर्म करते हैं टू और तो इडी है मॉलिकूल और टू एटीप करता है कौन ग्ल्यूकोस्च बंड हो रहा होता है किसमें चायरुएट पायरुएट में अगर हम बात करते हैं कार्भी मार्ड इस थ्री कार्वन स्कार्वन कंटैनिंग मॉलिकूल यहां पर कार्भन नं तो ओक्र यहां पर एक कांपेस कोईत विया नी यह है पर भी कन्वाटionen होगी किसकी और NAD molecule convert किसके अंदर NADH molecule के अंदर होगा क्या पाइरवेट से पाइरवेट molecule से एक carbon dioxide carbon को remove कर दिया जाएगा और उसकी जगा attached किया जाएगा एसी टाइल इसको जगा add किया जाएगा कोई इस फैक्टिंग कोई जाएगा जब कोई एक किया जाएगा तो कोई एक किया जाएगा तो देट मॉलिक्यूल रिमूव नहीं पाइरवेट रिमूव कार्बन डियोकसाइड एड एन एन डियस मॉलिक्यूल और से इसरीताइब क्यूव प्रेक्वू uel के है योड GIS है तो सबस्क्राइब इसाओ वेल सब्सक्रासिस मॉल08 थैयूर्ण फॉर्दी जो से हो करेगा किसके साथ और किसके अंदर तो अभी हमने पड़ा तो ऐसी नहीं होगा यहां पर मुझूद होगा क्या एक जाएम एंड़ एक जाएम नेम बिल बिया सब्सक्राइब कर रहे होते हैं उसमें सबसे अगर हम पहले बात करते हैं इंहिटर्स की तो कि इसको कौन-कौन कौन-कौन सी चीज़य क्या कर रही होंगी इनहिट कर रही होगी कब ये अपना पॉशन येचमेभाड जाद़ कर देगा और कर अगर बॉध करप अनकर आती हैथ तो सबसे पहले जब ATP production ज़ादा हो गई, यह ATP बढ़ गया है ज़ादा, तो क्या होगा, यह क्या करेगा, अपना, इसके reaction क्या हो जाएगा, इसके जो function है, they will be stop their function, यह जो regulatory regulation है, stimulus, यह जो convert कर रहे, अपना acetalco A को, किसके अंदर, citrate के अंदर, they will be a stop, अच्छा, उसके पास जो next inhibitor है, that will be a NADH molecule, जब NADH molecule की concentration ज़ादा हो जाएगी, तो यहाँ पर भी क्या होगा, they will be a stop their regulation, उसके अलावा हमारे पास एक और alignment, citrate itself, यानि citrate itself भी क्या कर रहा होगा, citrate itself भी inhibitor का का काम कर रहा होगा, ऐसा क्यों, ऐसा इसलिए कि जो हमारे पास आगे का जो step है, जिसमें citrate convert हो रहा है into a isocitrate, तो जब यह reversible परोगा, यानि यह reversible step है, जब isocitrate further convert नहीं हो पाएगा कि दूसरे substance में, तो यह will be again reverse, तो isocitrate convert होगा, citrate के अंदर, citrate concentration बढ़ती जाएगी, then they will be go and act as an allosetic inhibitor itself, ठीके, तो एक बात यह उसके इलावा, इस cycle के अंदर एक और molecule बन रहा होता है, that molecule will be a succinyl-CoA molecule, succinyl-CoA molecule के अगर हम बात करते हैं, succinyl-CoA molecule भी क्या करेगा, as an inhibitor काम करेगा, अच्छा, यहां पर मैंने octopus की एक development diagram बनाएगी है, और उसके 5 lakhs बनाएगे, 5 lakhs, मतलब इस चार तो ऐसी चीजें हैं, जो क्या हो रही है, जो क्या कर रही है, inhibitor का काम कर रही है, लेकिन एक लेक ऐसा है, जो इसको क्या कर रहा है, forward कर रहा है, यानि आगी के तरब बढ़ा रहा है, और वो जो stimulation है, जो positive stimulation आ रही है, और वो positive stimulation आप की क्या है, that is a NADP, and, sorry, ATADP, वो क्या है, positive stimulation की सी, यानि इस reaction को continue रखने के लिए, जो stimulation आ रही हो क्या है, that will be a concentration of ADP, यानि high concentration of ADP क्या कर रहेगा, इस process को क्या कर रहेगा, continue रखेगा, अब ऐसा है क्यों, कि जब अगर हम बात करते हैं, ATP आप की कंसेंट्रेशन, जब यहाँ पर अगर हम बात करें, तो यहाँ पर हमने बात की वी है, कि ATP कंसेंट्रेशन जब जादा हो जाएगी, तो यह क्या करेगा, inhibit हो जाएगा, लेकिन हमें पता है, कि ATP हमारी बाड़ी को बहुत ज़्यादा, फंक्शन में चाहिए, जैसे कि हम बात करते हैं, हम अगर बात करें, हम मसल कंट्रेक्शन कर रही है, मेटाविजम करने हैं, जो उसमें हमारे पास ATP होना ज़रूरी है, ATP हर जगा हमारी बाड़ी में, काम कर रहा होता है, तो अगर ATP कंजूमिंग जादा है, तो आप उसके आटोमेटिक ADP की प्रोड़क्शन भी क्या हो जाएगी जादा, और ATP जब कंवर्ड होगा, किसके अंदर ADP में, तो एक और यहां पर जो जाएपना सब्सक्राइब करता है, तो उस फॉर्म में एनर्जी क्या होती है, रिलीज होती है, अच्छा, अब जब कंसेट्रेशन अब ATP बढ़ गई है, तो यह क्या करेगा, यहां पर जो इल्जाइम है, सेक्सिनाइट अपना, अच्छा, इस उस फॉर्म पर जो इल्जाइम हो रहा है, यहां पर जो इल्जाइम हो रहा है, तो इल्जाइम के लिए इन्हेबिटर फेक्टर का काम कौन करता है, इल्जाइम के लिए एक इन्हेबिटर फेक्टर का काम करता है, फ्लोरो इस से एसिटेट, फ्लोरो इसिटेट अब यहां पर बात करते हैं, तो एसिटेट, फ्लोरो इसिटेट प्रेजन मुस्टी फांड होता है, रेड पॉइजन के अंदर, जो चुहों क्या poison होता है उसके अंदर ये मिलता है आपको दो यहां पे अब यहां पे कहां से आएगा basically हमारे पास acetate तो मुझूद है formation of acetal coa हो रहा है तो अगर वहाँ पर coa की जगा they combine with the fluorine fluorine molecule के साथ combine कर जाता है तो इती फॉर्मा as fluoro acetate सहीh fluorocetate form कर लेगा and then for fluorocetate is inhibit the pre-for-opathy inhibit कर देगा किसको erection कियो किस exam को there is there stop the reaction of a conitize exam a conitize exam की जो reaction कर रहा होगा a conitize उसको क्या कर देगा inhibit कर देगा उसके बाद a quantity यहां पे जो formation होई क्या that is a formation of iso citrate that is convert into a and other molecule and then molecule will be a as far keto-glucarate यहां पर बात करते है first step कि आप बात करते है दो हमने बात किती for synthesis of citrate second step थी हमारे पास isomerization of citrate molecule and then iso citrate कि आई सब्सक्राइब कर देगा that a first carbo oxidative decarbo oxalation oxidative यानि carbon dioxide remove होगी step में अब हम बात करते हैं जब citrate convert होगा किसके अंदर alpha keto-glucarate के अंदर तो यहां पर carbon dioxide क्या हो रहा है carbon dioxide molecule क्या हो रहा है remove हो रहा है इस molecule के अंदर से यानि alpha keto यानि जब carbon dioxide का molecule remove होगे तो यहां पर हम बात करते हैं सिट्रेड इस श्क्रावन गंवालिक्यों कैसे जब आँ बात करते हैं जो वाई रहे इपा आपने आप सारी एस सटाई पो एंदेड आप in California as well as it is a four carbon containing molecule then combined together and form a six bourbon containing molecular six carbon containing molecule and then they will you can know the ise sitrate they are also containerone a six carbon molecule six carbon containing audio and then the then they will convert into a alpha аны two strategies so alpha people look at it is a five carbon containing molecules here यहां पर क्या होगी पांश कार्बन मॉलेक्यूल मुजूद होंगे and that five carbon atom that five carbon molecule that five carbon molecule जो है यह कैसे फोर्म होगा सबसे पहले हम बात करते हैं तो यहां पर जो हो रहा है इस और यहां पर product हो रहा है यहां पर Dlatego मैंने आपको पहले ने वहां पर क्या होगीна महां पर क्या होगे किसकी एनेड की कि के अंदर एने डी एच के अंदर तो यहां पर हम बात करते हैं इस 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 में यहां पर यहां पर बात करते हैं तो यहां पर जो अगर बात करें गी और एक इस इसके जो फिर्स्ट अगर हम बात करते हैं ATP इस एटीपी जो concentration है high concentration of ATP is inhibit the inhibit the function of regulation of the regulation of the conversion of the conversion of this enzyme inhibit the function of the this enzyme यानि इस enzyme के function को क्या करेगी inhibit करेगी उसके बाद अगर हम बात करते हैं और क्या चीज़ है जो इसके enzyme को regulate करेंगे तो अगर हम बात करते हैं concentration of NA sorry concentration of ADP high concentration of ADP क्या कर रहे होगी इसके लिए stimulation का बाइस बनेगी क्या हो क्या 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 बाइस बाइस बनेगी अब stimulation क्या करेगी या यह जब high concentration of ADP होगा तो इसके लावा एक वो चीज की calcium अगर हम बात करते हैं calcium is highly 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 stimulating factor highly stimulating factor positive stimulating factor है किसके लिए isocitrate dehydrogenase के लिए अब ऐसा क्यों है ऐसा इसलिए है कि जब अगर हम बात करते हैं muscle contraction करते हैं तो हमें energy की need होती है क्यों वहाँ पर जो हमारे myosin bridge बने होते हैं उनको break down है या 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 यहाँ पर भी calcium यूटिलाइब रहा होता है तो जब high concentration of calcium यहाँ पर होगी तो देख भी हाइज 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 स्टूमलस फोरा conversion of conversion of isocitrate into alpha-keto-glucarate यहाँ पर जब alpha-keto-glucarate होगा तो ATP नदीप molecule बनेगा दो एक अगर बाद में ATP molecule के अंतर वह इसकी बात हम आगे जब होगे तो इसको फड़ करेंगे यहां पर इसेप है यहां पर आईसोसित्रीट है यहां पर यहां पर जो हमारे पास keto, alpha keto glucose rate है, जिसे हम इन शॉर्ट क्या करें, alpha kg करें, they convert into acinyl coa, succinyl coa, succinyl coa, में जब convert होगा, तो यहां पर जो enzyme मुझूद होगा, that enzyme will be alpha keto dehydrogenase, that enzyme is a very important enzyme for our body, for this reaction and also our body, अब जोड़ी जिर में डिसकस करते हैं, तो अब बियोगे हम बात करते हैं, succinyl coa केंडर जब convert होगा, तो succinyl coa is a 4 carbon containing molecule, यहां पर बात करते हैं, तो एक succinyl कितने carbon carbon है, that is a 4 carbon containing molecule, तो यहां और वहां में अगर्वाद करते हैं, alpha keto glucose rate की देहबा 5 carbon containing molecule, तो यहां पर क्या होगा, the carbon dioxide will be removed in this step, one more time carbon dioxide will be removed in this step, in this reaction, sorry, in this reaction में यहां पर एक और मर्तबा carbon dioxide remove होगी, that's why the step will be known as second oxidative dehydrogenase, ठीके, अच्छा, होगा क्या, अब जब यह convert होगा, in the presence of alpha keto dehydrogenase, dehydrogenase, सब के लिए, अब तो पता चल गया, indication होगी किसके लिए, कि यहां भी hydrogenase विजाएं होगा, यहां पर NAD plus convert हो जाएगा NADH के अंदर, ठीके, अब यह NADH के अंदर convert होगा, ओ, यहां पर एक और चीज़ भी हुआ, यहां पर अगर मुआ बात करते हैं, किटो ग्लुकारेट के अंदर तो होगा है, यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर इस step में किस को एक ही addition करवा रहा है, किस के अंदर? को एजा है, executive छी के अंदर चीजान, को अ एक को एक कनो आफने को एक कनो कनो मॉल्कूल आप विसेख्थ Ч 27 को एक कनो मॉल्कूल आफ है, कदो मॉल्कूल आफ ही आपके कनो मॉल्कूल उलेक vagy si 001 ko A